उन्निस सो पचास के तशक में चीन ने अक्साई चिन पर कबजा कर सडकों का निर्मान चुरू कर दिया था और 1960 के आते आते चीन अक्साई चिन में कंभीर अतिक्रमन कर चुका था हलांकि 1954 में पंच शील समझोते के तहट भारत और चीन ने आपस में मिलजुल कर रहने का फैसला किया था लेकिन पंडित जवाहरलाल नहरू ने अपने आईबी चीफ वियन मलिक और जनरल कॉल की सला मान कर फॉर्वर्ड नीती अपना ली और पूर्वी शेत्र में में कमेहॉन रेखा के परे जहां चीन ने अपना दबदबा बना लिया था उस और बढ़ने का फैसला किया नहरू का बढ़ता हुआ अंतराष्टिक कद माउट से यूंग को नरास कर रहा था और अकसाई चिन में बढ़ती चीनी गुसपैट पर सार्वजनिक रूप से नहरू के अपत्ति जताने पर माउं ने भारत को सबक सिखाने का निर्ने लिया और मैकमेहौन रिखा से परे भारत की कमजोर रूप से तयार चौक्यों पर तेजी से चीनी हमलों का सलसला शुरू हो गया कुछ मामलों में भारतिय सेनिकों का जबाब कमजोर रहा जबकि अन्यम में उन्होंने हार के मुकाबले मौत को स्विकारना सही समझा इस कड़ी में हम दो राजबूत के बहादुर जवानों की वीरगाथा पर रौशनी डालेंगे और साथ ही देखेंगे छे कुमाओं का एक लौता भारतिय जवाबी हमला साथ अगस्त 1969 दोसो शशास्त्र जीनी सैनिकों ने नीफा के खिंजमाने में दस्तक दी बहाँ देनात असम राइफल्स के एक कश्टी दल ने जीनी सैनिकों के आगे बढ़ने को चुनौती थी और वे पीछे हट गए लेकिन बच्चस अगस्त को चीनी सैनिक एक बार फिर भारतिय शेत्र में लौट आए और बिना किसी सूचना के कोली बारी की और चौकी पर कपसे की कोश्टी दी ऐसी एक और घटना नीफा बॉर्डर पस्तित लौंग्शू पर भी हुई नहरू की सबसे बड़ी आशंका अब हकीकत का रूप ले रही थी और उन्होंने तब घोशना की की नीफा को सेना की कमान के तहत रखा जाएगा ये तत कालीन सेना प्रमुख जनरल थिमाया को इत्तला किये बिना खोशित किया एक महत्वपून निर्ने था लदाक और नीफा के तनावपून शित्रों में सेना को स्थानांतरित करने का मतलब था जीन के खिलाफ युद जिससे भारत को लावारूत के मामले में और बुनियाली रूप से भी कमजोर स्थिती में था भारतिय कमांडरों और जवानों को एक जीनी हमले का अंदेशा हो चुका था उन जवानों को जो नीफा पर अपना कारेकाल पूरा कर चुके थे और जल्द ही श्यांती स्टेशनों में कदम रखने जा रहे थे दो राजपूत और एक नौ गोरखा राइफल्स जो ना तो पूरी तरह तयार थे और ना शशस्त्र उन्हें फिर से फॉरवर्ड लाइन पर जाने का आदेश दे दिया गया और इन भारतिय पूजिशन्स ने संसाधनों की कमी के बावजूत इस बड़े चीनी हमले का जवाब देने का फैसला किया 9 अक्टूबर 1962 जनरल कॉल नाम का चुके तीसरे पुल पस्तित थे सुबेदार दश्रत सिंग, दो राजपूद और नौपंजाब के अन्य वरिष्ट अधिकारियों और अन्य जेसियों को जनरल कॉल से मिलने का आदेश दिया गया जो चार डिविजन के मेजर जनरल निरंजन प्रसाथ से मिला था जनरल कॉल ने नाम का चुनदी के पार थगलारिच पर कबजा करने की अपनी महत्वकांची योजना पेश की वहां मौजूद सभी लोग तुरंथ ही जान गए थे कि जनरल कॉल की योजना आत्मघाती थी सभी अधिकारी स्थब्द रह गए और एक असहेच चुप पीछा गई जनरल कॉल जस आत्मघाती योजना को अंजाम देने जा रहे थे उसके खिलाव बोलने की हिम्मत किसी भी अधिकारी में नहीं थी तेरी चुटी मंजूर हो गई है अपनों के साहिल है अपनों के अर्मा है बाकी हम कादिल है और उन्होंने उनसे पूछा और आप कॉल की प्रतिकरिया देखिए वो कहता है सर ये क्या है हमने कभी ऐसा कुछ नहीं देखा क्या अंदुश्मन पहाड़ी परो और हम नदी में बैठे और कॉल का जवाब था कि क्या आपने कभी किसी जनरल को खाईयों में बैठे देखा है आप एक समान्य सैनिक हो या एक एरफिल्ट मार्शल और उतका खुला तो दोनों के सर पर किरना है कॉल के खिलाफ अपना मत ना रख पाना उनकी सबसे बड़ी असपलता थी जवाब हर कोई जानता था लेकिन मैं मानते रहे कि जीनी कुछ करने वाले नहीं है 10 अक्टूबर 1962 भारते सेना द्वारा योजना बद्ध हमला पूरी तरह फिफल हुआ जब एक पार हर गोली और मौर्टार बम नदी के पार से उनके पास किरना शुरू हो गया परिकल पना नुसार नदी पार करने की सेना की कोशिश फिफल रही ये जल्द ही सपष्ट हो गया था कि चीन किसी भी भारती अगतिविधी को बक्षने वाला नहीं था जब हमने जेनरल कॉल का प्लान जाना तो हम चौंक गए ब्रिकेडियर दल्वी की साथ ब्रिकेट और दो राजपूत को नामकाचू की तरफ की पोजिशन्स समालने का अदेश मिना था जो पूरी तरीके से चीनी दबदबे में थी और थागला रिच पर चीन हावी था ये दोनों पोजिशन्स हमारे लिए रणनैतिक रूप से नुकसान दायक थी आर बज़े उन्होंने 6 किलोमीटर से पहले बैलगाट का फायर किया पूरे बैलगाट पर फायर करके फिर उन्होंने 25 पांडर का गोला वरसा है हम लोग 15 किलोमीटर नीचे थे अब जब बंबार्डमेंट हुआ वहाँ पर तो कोई हम लोगोंने कोई डिफेंस भी नहीं बना पाया था अब जब गोला आता था तो हम पेड़ की आड़ लेते थे दो राजपूत ने द्रड़ता से लड़ाई लड़ी लेकिन वे कुछ ही घंटों में परास्त हो गए और बागियों को पीछे हटना पड़ा नाम का चू में लड़ रहे 500 लोगों में से 285 मारे गए जबकि अन्य को पकड़ कर युद्ध बंदी के रूप में लिया गया नाम का चू पर बंकर और खाईयां इसके नीचे लड़ने वाले जवानों की कप्रका बन गई सुबेदार दश्रत सिंग को 28 पार पेट में कोली मारी गई और युद्ध बंदी बना लिया गया और नीफा में तवांग तक पहुँचने का सबसे छोटा रास्ता बुमला एक्सिस से गुजरा ये वह जगत थी जहां सुबेदार जोगिंदर सिंग जिने बात में परमवीर जक्र से नवाजा गया उनके नितर्त्व में एक सिख रेजिमिंट के जवानों ने एक भयंकर लडाई लड़ी एक विशाल चीनी सेना के सामने एक ऐसी लडाई जिसमें कई जवान शहीत हुए लेकिन उन्होंने अंद तक हार नहीं माई एक सिख के सुबिदार जोगिंदर सिंग की पल्टन में 29 लोग थे और बुमला के पास टॉंट पेनला के आई बीरिच पर एक पोजिशन का बजाफ कर रहे थे सुबिदार जोगिंदर सिंग ने एक सिख की अपनी पल्टन के साथ उतली धारा पर नजर रखी जो उनके और तुश्मन के बीच में थी चीनी के वल थाई सो गस की दूरी पर खाई खोट रहे थे सिखों को अंतिम आदमी तक लड़ने का आदेश दिया गया और सुबिदार जोगिंदर सिंग के नितरत्व में एक सिख की आखरी गोली और पल्टन ने इन आदिशों का पालन किया सुबिदार जोगिंदर सिंग को पता था कि एक खूनी लड़ाई लड़ी जानी थी शायद उनकी आखरी, उनके रेटायर होने से सिर्फ एक साल पहले 23 अक्टूबर 1962, टॉंग पिलना में सर्दियों की सुभा की चुपई साड़े पांच बचे दुश्मन की गोलाबारी की तेज आवास से तूट गई 200 चीनी सिपाहियों की पहली लहर ने भारतिय सीमा पर उनके और भारतिय सेनेकों के पीच की धारा को पार कर लिया एक सिख के जवानों ने दुश्मनों का सामना किया और सफलता पूरवक पहले हमले को अंजाम देने के लिए उठ खड़े हुए अपनी खाईयों से फाइरिंग की तब तक जवाब देते रहे जब तक की चीनी से ना पीछे नहीं हटी चीनी हमले की दूसरी लहर ने सिर्फ आदे खंटे पाद दस्तक दी सुवेदार जोगिंदर सिंग ने अपने शब्दों और कारवाई से अपने साथियों को प्रेरित किया जांग में कुली लगने के बावजूट उन्होंने वहां से हटने से इंकार कर दिया आई भी रिच पर एक सिक के 39 जवानों द्वारा त्रिता से आयोजित की गई पोजिशन दुश्मन की भारी गोलाबारी के बाद भी एक इंच भी पीछे नहीं हटी रण हुंकार और घायलों की चींखें गूजने लगी और साथ ही हताताओं की संख्या भी बढ़ने लगी जैसे ही उनका गोलाबारूद खतम होने लगा सुबेदार जोगिंदर सिंग ने अपने सेश प्लटून को अपने हथियारों पर संगीनों को ठीक करने के लिए कहा और पूरी ताकत के साथ दुश्मन पर हमला करने का निर्टेश दिया सुबेदार सिंग और उनकी पलटन ने उस शाम तक दुश्मनों को रोकने में काम्याबी हासिल की जब तक कि हर आदमी घायल या मृत नहीं हो गया सुबेदार चुगिंदर सिंग ने अपनी राइफल से तै की गई संगीन के साथ चीनियों पर हमला करना चुना उन्हें जल्दी एक कैदी के रूप में ले जाया गया और कैद में उनकी मृत्ति हो गई उन्हें उनके वीरतापून कारियों के लिए मरनोपरांत परमफीर चक्र से सम्मानत किया गया और जब जीनियों को इस घोशना के बारे में पता चला तो उन्होंने पूरे सेने सम्मान के साथ उनकी राख वापस कर दी